हमारा जो स्ट्रॉन्ग क्रीम है, नॉर्मल क्रीम और जो माइल्ड क्रीम, ये कौन से हेयर पर वर्क करता है, कैसे वर्क करता है, कितना टाइमिंग रखना है, इसका विजुअल चेकिंग क्या है, कौन कौन से हेयर्स पर करना है। ओके सो हेलो एवरीवन, जैसे कि आप लोगों को पता है कि केमिकल से रिलेटेड हमारे वीडियोस स्टार्ट हो चुके हैं और केमिकल्स में हमने स्टार्ट किया है Smoothing, Rebounding और Straightening. इन तीनों के ऊपर हमने इसके पहले बात कर चुके हैं कि इन तीनों में डिफरेंट क्या है। देन इसको आपके क्लाइंट के हेयर्स के अकॉर्डिंग किस तरह से आप लोगों को कंसल्ट करना है और कंसल्टेशन करके आपके अपने क्लाइंट को किस तरह से बताना है कि आपके हेयर्स पर क्या सूटेबल रहेगा, आपके हेयर्स के अकॉर्डिंग क्या बेस्ट रहेगा। क्योंकि अगर क्लाइंट आपकी कर्ली हेयर एकदम ज्यादा थिक हेयर लेकर आ रहे हैं, वो बोल रहे हैं मुझे Smoothing करना है, तो आपको कंसल्ट करना है, अपने क्लाइंट को बताना है कि आपके हेयर्स पर Smoothing से बेस्ट रहेगा रिबॉन्डिंग, क्योंकि अगर Smoothing करेंगे तो बहुत जल्दी बालों में वेव्स आ जाएगा। तो जैसे कि मैंने आप लोग को इसके पहले की वीडियोस में किस तरह से कंसल्टेशन करना है ये बताया, देन उसके बाद में आप लोग को मैंने ये भी बताया कि हेयर्स को किस तरह से चेक किया जाता है और हेयर्स के अकॉर्डिंग किस तरह से आप लोग अपने क्लाइंट को बताएंगे। और उसके बाद हमने रिबॉन्डिंग, Smoothing और Straightening ये तीनों में क्या डिफरेंट है उसके ऊपर भी हमने पूरा अच्छी तरीके से बात किया। दोस्तों अगर ये दोनों वीडियोस नहीं देखे रहोगे तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, हेयर कलर साइंस में हमने पूरा डिटेल में इन दोनों चीजों के ऊपर बात की है। अब आज हम लोग बात करने वाले हैं कि जो हमारे कंपनीज जो अलग-अलग ब्रांड्स आते हैं, जैसे कि लॉरियल होगा, शॉर्सकॉफ हो गया, वेला हो गया, स्ट्रिक्स हो गया, ये चार टाइप की जो ब्रांड है ये आपको हर कहीं कोई भी मार्केट में आप लोग के इसके प्रोडक्ट Smoothing के, रिबॉन्डिंग के या फिर Straightening के, जैसे कि मैंने बताया तीनों चीजें एक ही हैं, इनमें क्या फर्क है ये आप लोग को वीडियोस देखने के बाद ही पता चलेगा। तो ये जो प्रोडक्ट है ये आप लोग को हर कहीं जो भी ब्यूटी सेंटर के जो मार्केट्स है वहां पर आप लोग को अवेलेबल है, लेकिन इसमें भी काफी अलग-अलग टाइप्स के प्रोडक्ट आते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें स्ट्रॉन्ग, नॉर्मल और माइल्ड ये तीन टाइप्स के प्रोडक्ट आते हैं। तो इन तीन टाइप्स के प्रोडक्ट को आप लोग कौन कौन से हेयर्स पर करना है ये आपको पता रहना बहुत जरूरी है। आप लोग को याद है मैंने आप लोगों को कंसल्टेशन वाली वीडियो में बताया था कि आप लोगों को क्लाइंट को पहले पूछ लेना है कि उनके बालों में मेहंदी लगी है क्या, उनके बालों में कलर लगा हुआ है क्या, वो कौन से केमिकल्स यूज करती हैं, देन उनके बालों में जो आयनिंग हुई है या फिर ब्लो ड्राई वो ज्यादा यूज करते हैं, ये सारी चीजें क्यों पूछना है। तो आप लोग को जो ये क्रीम मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, स्ट्रॉन्ग, नॉर्मल और माइल्ड, ये तीनों का जो प्रोडक्ट है, ये तीनों प्रोडक्ट हम कौन से हेयर्स पर करें, ये आप लोग को ये सारी चीजें पता रहेगी तो ही आप लोग डिसाइड कर पाओगे कि स्ट्रॉन्ग, मीडियम और माइल्ड में आप लोग को कौन सा क्रीम यूज करना है कौन से हेयर्स पर। तो ये चीजें कंसल्टेशन में आप लोग को पूछना है, देन उसके बाद ही आप डिसाइड कर पाओगे। तो चलिए आज हम पूरा डिटेल में बात करते हैं कि ये जो ब्रांड्स हैं, जो भी चार ब्रांड्स मैंने आप लोग को बताया काफी फेमस ब्रांड है, और इन चार ब्रांड में जो स्ट्रॉन्ग, नॉर्मल और माइल्ड, ये तीन टाइप की, जिसको हम लोग क्या नाम से जानते हैं, किस तरह से हम पहचाने और देन कौन से हेयर्स पर ये जाएगा, ये भी मैं आप लोग को आज की वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि इतना ज्यादा नॉलेजेबल वीडियो दोस्तों और कहीं नहीं मिलने वाला। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जो ये चार ब्रांड है, लॉरियल, शॉर्सकॉफ, वेला और स्ट्रिक्स, इन चारों ब्रांड में जो स्ट्रॉन्ग क्रीम आता है वो स्ट्रॉन्ग क्रीम को हम कौन से नाम से जानते हैं, तो उसके ऊपर पूरा बात करते हैं डिटेल में। तो स्ट्रॉन्ग क्रीम जो है उसमें लॉरियल में अगर बोला जाए तो उसमें बोला जाता है एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस। जी हाँ दोस्तों, लॉरियल में स्ट्रॉन्ग क्रीम को एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस बोलते हैं। देन आता है दूसरा नंबर हमारा शॉर्सकॉफ। शॉर्सकॉफ में हम स्ट्रॉन्ग क्रीम को जीरो नंबर से पहचानते हैं। देन उसके बाद में आता है वेला। वेला में आप लोग इसे इंटेंस नाम से पहचानोगे और स्ट्रिक्स में भी आप लोग इसे इंटेंस नाम से पहचानोगे। जी हाँ दोस्तों, वेला और स्ट्रिक्स इन दोनों में आप लोग को इंटेंस नाम से आप लोग को स्ट्रॉन्ग क्रीम को पहचानना है। अब बात करते हैं कि ये कौन से हेयर्स पर करना है और हेयर्स पर कितने टाइम्स के लिए रखना है और इसे चेक कैसे करना है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि इसका जो टाइमिंग होता है, एप्लीकेशन करने के बाद में 40 टू 45 मिनट्स के लिए आप लोग को इसे छोड़ देना है, लेकिन आप लोग को इसे विजुअल चेकिंग करते रहना है। विजुअल चेकिंग यानी कि आप लोग को 30 मिनट्स के बाद में इसे चेक करना शुरू कर देना है एप्लीकेशन के बाद में, और अगर नहीं हुआ है तो 40 टू 45 मिनट तक वेट करना है। ठीक है, 40 टू 45 मिनट में तो कंप्लीट हो ही जाएगा। अब हम बात करते हैं कि कौन से हेयर्स पर इसे हम लोग स्ट्रॉन्ग क्रीम को यूज करना है। तो सबसे पहले आप लोग को मैं बता दूं कि जो एकदम कर्ली थिक वर्जिन हेयर रहते हैं, जिसपे कोई भी केमिकल वर्क नहीं किया हो, उस हेयर्स पर आप लोग को स्ट्रॉन्ग क्रीम यूज करना। इन चारों ब्रांड में से कोई भी क्रीम आप लोग यूज कर सकते हो, लेकिन ये स्ट्रॉन्ग क्रीम जो कि है लॉरियल में एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस, शॉर्सकॉफ में जीरो नंबर और वेला और स्ट्रिक्स में है इंटेंस क्रीम। ये स्ट्रॉन्ग क्रीम को आप लोग सबसे ज्यादा कर्ली और थिक हेयर पर आप लोग वर्जिन हेयर होना चाहिए उस पर आप लोग यूज कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, अगर हीना कोटेड हेयर है, डाई लगे हुए हेयर है, इन टाइप्स के जो कोटिंग वाले हेयर्स पर उस पर भी आप लोग स्ट्रॉन्ग क्रीम ही यूज करोगे चारों ब्रांड के। और ये चारों ब्रांड जैसे कि आप लोग बताए कि कोई भी ब्यूटी कंपनी के मार्केट में आप लोग को ये अवेलेबल है, क्योंकि इतना ज्यादा फेमस है और बहुत ज्यादा इसे लोग यूज करते हैं। तो समझ में आ गया इसका टाइमिंग क्या होगा, इसे विजुअल चेकिंग कैसे करना है, देन उसके बाद में आप लोग को इसे कौन कौन से हेयर्स पर आप लोग को इसे अप्लाई करना है। अब बात करते हैं इसे चेक कैसे करें। तो इसे चेक करने के लिए आप लोग को एक सिंगल हेयर्स का स्टैंड लेना है, उसे खींच के देखना है। अगर खींचने पर वो तन रहा है यानी कि स्ट्रेच हो रहा है और फिर छोड़ने पर वो स्प्रिंग की तरह बन जा रहा है, तो समझ जाइए कि आप लोग का हेयर्स, आप लोग का जो हेयर्स का बॉन्ड है वो ब्रेक हो चुका है। देन उसके बाद में आप लोग उसे वॉश कर सकते हो। लेकिन अगर खींचने के बाद वो टूट जा रहा है तो समझ लीजिए कि अभी प्रोसेस पूरा नहीं हुआ है। और हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर अकेले आप लोग एप्लीकेशन कर रहे हो तो नेप एरिया में आप लोग ने एप्लीकेशन कर लिया है, लेकिन अभी फ्रंट में आप लोग कर रहे हो, तो आप लोग सबसे पहले नेप एरिया का चेक करिए, वहां पर आपने पहले एप्लीकेशन किया है, थर्टी मिनट्स बाद चेक करिए, वहां पर आप लोग का हेयर्स मुझे लगता है कि ज्यादा पहले प्रोसेस करने पर वहां पहले हो जाएगा, तो वहां पर चेक करिए, अगर वहां हो चुका है तो वाटर से स्प्रे करके उसे उसका प्रोसेस को स्टॉप कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब हम जो दूसरा क्रीम है उस पर बात करेंगे। जो हमारा दूसरा क्रीम आता है नॉर्मल क्रीम। अब ये नॉर्मल क्रीम जो हमारा आता है, इस नॉर्मल क्रीम को हम ये जो चार ब्रांड है इसमें क्या नाम देते हैं, तो इसमें लॉरियल में हम बोलते हैं रेसिस्टेंस क्रीम। जी हाँ दोस्तों, इसमें लॉरियल में हम लोग रेसिस्टेंस क्रीम बोलेंगे। देन शॉर्सकॉफ में पहचानने के लिए आप लोग का यह वन नंबर है। और जो हमारा वेला है उस वेला में आप लोग को नॉर्मल क्रीम नहीं आता, और स्ट्रिक्स में भी आप लोग को नॉर्मल क्रीम नहीं आता। तो वेला और स्ट्रिक्स इन दोनों में नॉर्मल क्रीम नहीं आता। नॉर्मल क्रीम हमारा आता है लॉरियल में, जिसे हम लोग रेसिस्टेंस क्रीम बोलते हैं। देन उसके बाद में आता है शॉर्सकॉफ में, जिसे आप लोग वन नंबर बोलते हैं। तो आप लोग को इसे इस तरह से पहचानना है नॉर्मल क्रीम को। देन अब इसे आप लोग को कौन से हेयर्स पर करना है, इसका टाइमिंग क्या होगा, तो आप लोग को इसे करना है पतले थीन हेयर, वर्जिन हेयर। जी हाँ दोस्तों, पतले हो, थीन हेयर हो और वर्जिन हेयर होना चाहिए, कोई केमिकल वर्क नहीं हुआ रहना चाहिए, ना कोई हीना कोटेड हेयर होना चाहिए, ना डाई लगे हुए। इसे आप लोग को नॉर्मल हेयर्स पर यूज करना है। नॉर्मल क्रीम को नॉर्मल हेयर पर यूज करके, और नॉर्मल हेयर्स यानी कि पतले थीन हेयर। और इसका आप लोग का टाइमिंग बता दूं तो इसे 35 टू 40 मिनट्स, जी हाँ दोस्तों 35 से 40 मिनट एप्लीकेशन के बाद रखना है। और देन आप लोग को इसे चेक करते रहना है, 25 मिनट के बाद में आप लोग को इसे चेक करना है। कहीं कहीं पे हेयर्स बहुत जल्दी प्रोसेस हो गया होगा तो वहां पर आप लोग वाटर स्प्रे करके स्टॉप कर सकते हो उसका प्रोसेस। तो इस तरह से आपको चेक करते रहना है ये टाइमिंग में, ठीक है। तो चलिए अब हम जाते हैं, हमारा जो तीसरा प्रोडक्ट आता है, यानी कि जो तीसरा नंबर का हमारा क्रीम है माइल्ड, स्ट्रॉन्ग, नॉर्मल, माइल्ड। तो अब हमारा स्ट्रॉन्ग और नॉर्मल हो चुका है, आप लोग को पता चल गया है इसका टाइमिंग क्या रहेगा और आप लोग को इसे कौन से हेयर्स पर करना है। तो अब जो हमारा आता है हमारा तीसरा माइल्ड, माइल्ड क्रीम कौन से हेयर्स पर करना है और इन चारों ब्रांड में से माइल्ड क्रीम कौन कौन से ब्रांड में मिलता है। तो सबसे पहले बता दूं कि लॉरियल में आप लोग को माइल्ड क्रीम नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, लॉरियल में माइल्ड क्रीम नहीं मिलता है smoothening का, आप लोग को शॉर्सकॉफ में मिलेगा। शॉर्सकॉफ में आप लोग को इसे दो नंबर से पहचानते हैं। देन उसके बाद में जो हमारा वेला है इसमें माइल्ड नाम से पहचानते हैं और स्ट्रिक्स में भी आप लोग को माइल्ड नाम से ही पहचानना है। तो दोस्तों हमारा लॉरियल में अगर माइल्ड क्रीम नहीं आता तो लॉरियल में अगर आप लोग को करना रहेगा माइल्ड क्रीम का यूज तो किस तरह से करेंगे वो भी मैं आप लोग को आगे बताता हूँ। फिलहाल आप लोग ये समझ लीजिए कि शॉर्सकॉफ में दो नंबर से पहचानते हैं और जो हमारा वेला और स्ट्रिक्स है उसमें आप लोग को माइल्ड नाम से आप लोग माइल्ड क्रीम को पहचान सकते हो। अब इसे कौन से हेयर्स पर करना है, तो इसे आप लोग को करना है प्रोफेशनल कलर किए हुए हेयर, जिसपे कलर किए हुए हैं, केमिकल वाले हेयर्स किए हुए हैं, और जो हेयर्स पर आयनिंग वगैरह की हो, ब्लो ड्राई वगैरह की हो उस पर करना है, और जो हेयर्स पर पहले से स्ट्रेटनिंग वगैरह हो चुकी है और उस पर थोड़ा सा आप लोग को वापस से रीटच देना है उस पर करना है। तो दोस्तों इन सारे केमिकल वाले हेयर्स पर आप लोग को इसका यूज करना है। लेकिन अगर लॉरियल में अगर ऐसा कोई आ जाए क्लाइंट तो आप लोग कैसे करोगे, तो लॉरियल में आप लोग को हाफ जो है आपका smoothening का जो रेसिस्टेंस क्रीम आता है वो यूज करना है। देन उसके बाद में एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस यूज नहीं करना है, आप लोग को नॉर्मल वाला जाता है रेसिस्टेंस क्रीम, वो यूज करना है और हाफ आप लोग को हेयर स्पा क्रीम मिक्स करना है, जिससे कि वो माइल्ड बन जाएगा। उसके बाद में आप लोग प्रोफेशनल कलर लगे हुए, प्रोफेशनल डाई की बात नहीं कर रहा हूँ, प्रोफेशनल कलर लगे हुए जो लॉरियल के आते हैं, वेला के आते हैं, वो सब जो हेयर्स में कलर लगी हुई है या फिर टचअप किए हुए हो तो वहां उस हेयर्स पर कर सकते हो ये माइल्ड क्रीम का यूज। देन उसके बाद स्ट्रेटनिंग स्मूथनिंग अगर हेयर्स की हुए उस पर वापस से आप लोग को रिफ्रेश लुक देना है तो उस पर यूज कर सकते हो। ब्लॉन्डर वाले जो हेयर्स होते हैं जिसपे आप लोग ने प्रीलाइट किया है उसे स्ट्रेट करना है तो उस पर भी कर सकते हो। बट आप लोग को सारी चीजों को ध्यान रखते हुए टाइमिंग को बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है। तो चलिए टाइमिंग की मैं अगर बात करूं, इसका टाइमिंग आप लोग को बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है, क्योंकि अगर टाइमिंग थोड़ा भी ज्यादा हो गया तो आप लोग का जो हेयर्स है वो खराब हो सकता है। तो चलिए आप लोगों को मैं टाइमिंग बता दूं। तो सबसे पहले अगर कलर वाले हेयर हैं, प्रोफेशनल कलर यूज किए हुए हेयर है, रूट टचअप किए हुए हेयर है, ग्लोबल कलर किए हुए हेयर है और उस पर आप लोग को एक स्मूथनिंग का लुक देना है, तो इसका टाइमिंग होगा 10 से 15 मिनट। जी हाँ दोस्तों, 10 से 15 मिनट, 10 से 15 मिनट से ज्यादा आप लोग को बिल्कुल भी नहीं रखना है। 10 से 15 मिनट आप लोग को लगाना है, देन आप लोग को इसे वॉश करना है। जो कलर्ड हेयर है मैं उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। और अब आते हैं हम, अगर हेयर्स पर ब्लॉन्डर यूज किया हो तब, तो ब्लॉन्डर अगर प्रीलाइट किया हो तो आप लोग को इसे लगाना है, एप्लीकेशन करना है और तुरंत एक मिनट के अंदर में लगाते ही आप लोग को खाली बस एक टचअप देना है और वॉश कर देना है। यानी कि एक मिनट के अंदर आपका ये प्रोसेस होना चाहिए। आप लोग ने लगाया, एप्लीकेशन किया, देन वॉश, क्योंकि ब्लॉन्डर करने से ऑलरेडी पिगमेंट्स पूरे खत्म हो चुके रहते हैं, हेयर्स बहुत ही पतले और एकदम बेजान हो चुके रहते हैं, तो अगर उस पर ज्यादा टाइम रख दिए तो बाल पूरे खराब हो जाएंगे। तो ये चीज ध्यान रखना है। माइल्ड क्रीम आप लोग ने लगाया बालों में, देन उसके बाद में फटाक से इसे आप लोग को वॉश करना है। लेकिन ब्लॉन्डर वाले हेयर्स पर आप लोग को चेक करना है कि हेयर्स कितना हद तक डैमेज हो चुका है, क्योंकि अगर आप लोग 20 वॉल्यूम से ब्लॉन्डर करते हो तो ना कोई डैमेज नहीं हुआ होगा, तो उस हिसाब से आपको टाइमिंग रखना है। पांच मिनट शायद से आप लोग थोड़ा रख सकते हो। लेकिन अगर कोई कोई 30 वॉल्यूम से ब्लॉन्डर यूज किया है, हेयर्स ऑलरेडी बहुत ही ज्यादा डैमेज दिख रहे हैं, तो उस पर आप लोग ने लगाया, देन तुरंत वॉश किया, इस तरह से आप लोग को करना है। अगर हेयर्स पर अगर स्ट्रेटनिंग की हुई हो तो कैसे करना है, तो वहां पर भी आप लोग को एप्लीकेशन करना है और एप्लीकेशन करने के बाद में आप लोग को पांच मिनट के अंदर ही वॉश कर देना है। बस आपने क्रीम एप्लीकेशन किया और देन पांच मिनट रुके और वॉश कर दिए। और अगर आयनिंग वाले हेयर से या फिर ब्लो ड्राई करके बहुत ही बाल खराब हो चुके तो उस पर क्या किया जाए, तो उस पर भी आप लोग को सेम उसी तरह एप्लीकेशन करना है, बालों पे लगाना है, एक पांच से दस मिनट तक आप लोगों को खाली वेट करना है। अगर ज्यादा डैमेज हो चुके हैं आयनिंग करने से, ब्लो ड्राई करने से, तब की बात कर रहा हूँ, आप लोग को बालों पे लगाना है, पांच से दस मिनट रुकना है, वेट करना है, देन आप लोग को विजुअल चेक करना है उसी के अंदर ही और फिर उसे आप लोग को वॉश करना है। तो यानी कि जो स्ट्रॉन्ग क्रीम आता है वो आप लोग को कौन से हेयर्स पर यूज करना है, नॉर्मल क्रीम कौन से हेयर्स पर यूज करना है, देन आप लोग को माइल्ड क्रीम कौन से हेयर पर यूज करना है, ये आपको पूरी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा।
तो ये सारी चीजें समझने के लिए आप लोगों का जो कंसल्टेशन है वो बहुत अच्छी तरीके से हुआ रहना चाहिए आप लोग के क्लाइंट के साथ में। बहुत ही प्रॉपर तरीके से आप लोग को पूछना पड़ेगा कि आप लोग ने हेयर्स में क्या यूज किया है, कौन सा केमिकल यूज किया है, ब्लो ड्राई आप लोग के बालों पे आप लोग कितने बार यूज करते हो, आयनिंग कितने बार यूज किया है कि हेयर्स इतने डैमेज हो चुके हैं, आप लोग हिना कोटेड हेयर्स, आप लोग हिना लगाते हो या नहीं, डाई लगाते हो, ये सारी चीजें आप लोग को कंसल्ट कर लेना है। इसीलिए आप लोग को कंसल्ट वाला अगर वीडियो नहीं देखोगे तो मेरा जाइए Smoothing, Rebounding, Straightning ये तीनों करने के पहले कंसल्टेशन किस तरह से किया जाता है वो वीडियोस देखिए, तभी आप लोग को ये तीनों क्रीम को किस तरह से यूज करना है आप लोग को समझ में आएगा। और हाँ, आप लोगों को फिर से एक बार बताऊंगा सबसे इंपॉर्टेंट टिप्स, क्रीम कभी भी लगाइए, आप लोग फर्स्ट क्रीम जो लगा रहे हो आप लोग को विजुअल चेक यानी कि चेक करते रहना है। आप लोग आपको कोई भी डाउट लग रहा है कि हेयर्स हमारा ब्रेक हो जाएगा या फिर हेयर्स बहुत डैमेज है, इस पे ज्यादा टाइम क्रीम नहीं रखना चाहिए, तो आप उसे चेक करते रहिए। चेक करिए, आपको जहां भी लगा कि हमारा हेयर्स का जो बोन्स है वो ब्रेक हो चुका है, आप लोग उसे प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, तुरंत वाटर स्प्रे करिए, उसे वॉश करिए, थोड़ा भी वेट नहीं करना है, ठीक है। आई होप कि आप लोग का जो पूरा डाउट है वो पूरा का पूरा डाउट क्लियर हो चुका होगा कि हमारा जो स्ट्रॉन्ग क्रीम है, नॉर्मल क्रीम और जो माइल्ड क्रीम, ये कौन से हेयर पर वर्क करता है, कैसे वर्क करता है, कितना टाइमिंग रखना है, इसका विजुअल चेकिंग क्या है, कौन कौन से हेयर्स पर करना है, सारा कुछ आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए इसी तरह आप लोग के लिए नए नए वीडियोस आते रहेंगे। रिबॉन्डिंग, स्ट्रेटनिंग और स्मूथनिंग, ये तीनों टॉपिक्स के ऊपर हम लोग स्टेप बाय स्टेप छोटे छोटे टिप्स आप लोग के जो भी आप लोग का डाउट है वो पूरा क्लियर करने के लिए हमारे वीडियोस आते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे फर्स्ट क्रीम जो हमारा हम जो यूज करते हैं पहला एप्लीकेशन, उस एप्लीकेशन में ये वर्क कैसे करता है, किस तरह से एप्लीकेशन करना है, सारा कुछ। तो वीडियो पर इसी तरह आप लोग बने रहिए और अपना प्यार दिखाते रहिए। नेक्स्ट वीडियो आपका बहुत जल्दी आएगा और आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, यहाँ तक आ चुका है वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो लाइक भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।